प्रजवल रिवन्ना के अश्लील वीडियो सामने आने के बात देश भर में महिला कॉंग्रेस विरोध पर दर्शन कर उनकी गिरफतारी की मांग कर रही है रविवार को राजधानी शिम्रा में कॉंग्रेस का रहले के बाहर महिला कॉंग्रेस द्वारा धर्ना पर दर्शन किया और रैली निकाल कर प्रजवल रिवन्ना को जल्द गिरफतार करने की मांग उठाए साथ ही महिला कॉंग्रेस ने भाजपा पर बलातकारियों को सनक्षन देने के आरोप लगाए केंदर सरकार के किलाफ इसलिए नारे बाजी किये जा रही है क्योंकि भाजपा हमेशा कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और अगर सच में देखें तो यह सिरफ जुमले बाजी करते हैं पूरे भारत वर्ष में इन दस वर्षों में जब से बारतिय जनतापार्टी की सरकार है महिलाओं पर इतने अत्याचार बढ़ गए हैं चाहे वो हात्रस हो उनाओ हो मनिपूर हो अंकिता बंडारी का केस हो और महिला पहलवानों के साथ जो शोशन की बात हुई है आप सब्सक्राइब के साथ बलातकार किया और लगभग दो हजार महिलाओं की जो सेक्स स्केंडल जो यह इतना बड़ा हुआ है अश्ली वीडियो जो वाइरल हो रही है बहुत शरम की बात है और वो जो प्रजवल रिवन्ना है वो एंडिय का उमीदवार था एंडिय का उमीद रहा हैं कि प्रदान मंतिव्जी उसके चुनाव पर्चार में गई इससे क्या साही साहित होता है लोग हैं उनके साथ खड़े हैं मैं पूछना चाहती हूँ आज जो भारतिय जन्ता पार्टी की इतनी बड़ी-बड़ी नेत्रियां हैं जो बड़ी-बड़ी बाते करती हैं आज आज वो क्यों नहीं बोलती हैं वो जो बलातकारी है वो जर्मन जाके भाग गया है उसको प्रदान मंत् हम इमाचल परदेश की महिला हैं ये पूछ रही है इतने अत्याचार हो रहे हैं लेकिन कोई भी भाजपा का बड़ा नेता एक शब्द नहीं क्या रहा है और मैं महिला और बाल विकास मंत्री जो अमारी सम्रीती इराणी जी है माननी है मंत्री जी वो महिला और बाल विकास मंत्री है वो ना महिलाओं पर बोलती है और ना वो बाल विकास की बात करती है तो हम पूछना चाहते हैं कि एक दो शब्द इस पर भी तो बोल दीजिए कि इतना जगन ने अपराद किया है और वो भी इतने उच्च पद पर बैठते हुए चुने हुए लोग अगर इस तरह का बलात कार करेंगे वो भी हजारों में महिलाओं के साथ तो आप समझ सकते हैं कि इस देश की महिलाओं कैसे सुरक्षित रह सकती है हम यही मांग करते हैं कि उस बलात कारी को भारत लाया जाए और उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए